नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं santan rekha के बारे में, या कहूँ चिल्ड्रन palmistry के बारे में। दोस्तों, वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और बहुत लोग ये जानना चाहते हैं कि उनकी संतान लड़का होगा या लड़की होगी, और मेरा एक जवाब होता है उनको कि लड़का और लड़की में भेद करना एक पाप के कारण है, लेकिन फिर भी लोग नहीं मानते और बहुत ज़्यादा मैसेजेस तरह से आते हैं। तो अगर आप इस तरह से मैसेज मुझसे करना चाहते हैं कि लड़का होगा या लड़की होगी, तो मेरी हाथ जोड़ के विनती है आप लोगों से कि आप इस तरह के मैसेज मुझे ना करें। हाँ, ये आप मुझसे पूछ सकते हैं कि संतान सुख मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन लड़का होगा या लड़की होगी, या मेरे पास तीन लड़कियाँ हैं और मेरा लड़का नहीं हो रहा है, इस तरह के क्वेश्चंस अगर आप मुझसे पूछेंगे तो भाई मैं इनका जवाब देना उचित नहीं समझता और ना मुझे परमिशन है, क्योंकि भगवान की देन है। जो भी आपके जीवन में आए उसका पूरा आदर सत्कार करें और उसको एजुकेशन दें। तो ये मेरी विनती थी आपसे। अब बात करते हैं santan rekha के बारे में कि santan rekha कहाँ पाई जाती है और करंट सिचुएशन में क्या प्रॉब्लम्स आती हैं लोगों के साथ और क्या-क्या चीज़ें santan rekha के लिए देखी जाती हैं। अगर आप उससे एनालिसिस करना चाहते हैं तो नंबर आ रहा है स्क्रीन पर, इससे करवा सकते हैं। देखिए, santan rekha के लिए या संतान उत्पत्ति क्षमता के लिए सबसे पहले आपको शुक्र पर्वत को देखना चाहिए कि ये शुक्र पर्वत आपकी किस कंडीशन में है। अगर शुक्र पर्वत अगर आपका दबा हुआ है, वीक कंडीशन में है, कुंडली में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत में है, या आ, बहुत ज़्यादा दबा हुआ है, उस पर आड़ी तिरछी रेखाएं बहुत ज़्यादा हैं और आप बहुत दुर्बल हैं और आपकी जो जनन शक्ति है, चाहे वो लेडी की है चाहे वो आपके पुरुष की है, वो आपकी ख़राब है, आप कई समय से प्रयत्नशील हैं लेकिन उत्पत्ति नहीं हो पा रही है, तो उसका मेन कारण शुक्र हो सकता है। शुक्र अगर आपका डाउन है तो सबसे पहले तो आपको शुक्र को मजबूत करना होगा। शुक्र को मजबूत आप अच्छे आचरण से कर सकते हैं और बहुत सारे उपाय होते हैं। हालांकि इस वीडियो में मैं आपको उपाय नहीं बता रहा हूँ, आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको उपाय भी बताऊंगा, और अगर आप इस वीडियो को लाइक करेंगे तो आपको अगले वीडियो में मैं आपको उपाय बताऊंगा। साथ-साथ कुछ लोग ये मानते हैं कि ये जो लाइंस आती हैं यहाँ से शुक्र पर्वत के ऊपर, इसको बहुत सारे विद्वान ऐसे हैं, एक मत नहीं है इसमें, बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये हमारी संतान की रेखाएं होती हैं। मैं पर्सनली इस चीज़ को नहीं मानता, क्योंकि आ, कुछ लोग कहते हैं कि भाई बहन की रेखाएं होती हैं। मैं इस चीज़ को भी नहीं मानता, क्योंकि ये रेखाएं मेरे पास हैं। अपना एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये रेखाएं मेरे पास हैं, मेरा कोई भाई बहन नहीं है।
मैं अकेला हूँ, ना कोई बहन है ना कोई भाई है। तो ये जो लाइंस होती हैं इनको मैं अपॉर्चुनिटी की लाइंस मानता हूँ। शुक्र पर्वत अगर उन्नत कंडीशन में है और आपका इस तरह की लाइंस आ रही हैं जिनको कोई लाइंस नहीं काट रही हैं, तो वो मान के चलिए कि आपकी उन्नति दायक लाइंस होती हैं वो। ये अपना मत है मेरा, बाकी इस चीज़ पर बड़े से बड़े विद्वान भी एक मत नहीं है। कुछ पुरानी बातों को लेकर बताते हैं, लेकिन वह भी at the end of the day वो भी बता नहीं पाते। दूसरी चीज़ आती है यव। एक यव आपका यहाँ पर पाया जाता है, ये इस तरह से। ये अगर आपके पास है, कंप्लीट यव है, तो अच्छा होता है संतान उत्पत्ति के लिए। साथ साथ कई बार ये यव यहाँ पर भी पाया जाता है इस तरह से। मैं सही से ड्राइंग नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि माउस से कर रहा हूँ। तो ये भी अच्छा होता है संतान उत्पत्ति के लिए। ऐसे व्यक्ति के पास अगर यव है तो एक तो संतान उत्पत्ति सही रहती है, यव माला है तो तो खैर विद्वान हो जाएगा, और अगर यव पाया जा रहा है अंगूठे पे तो संतान उत्पत्ति हो जाती है और सक्सेसफुल होता है ऐसा आदमी। ऐसा आदमी बहुत मेहनती होता है और अपनी मेहनत के अनुसार ही आगे बढ़ता है। लेकिन ज़रूरी नहीं है, अगेन बोलूँगा कि सबसे पहले शुक्र को देखें, और जो प्राय जो संतान प्राप्ति के लिए जो रेखाएं देखी जाती हैं कि संतान कितनी होंगी, आ, किस तरह की होगी, उसके लिए जो बेसिक मेथड है वो ये है कि आपकी जो मैरिज लाइन है उसके ऊपर बहुत महीन रेखाएं आती हैं। आप इसको सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं। आ, बहुत हल्की रेखाएं ये दिखाई देती हैं। इसमें अगर बहुत हल्की रेखा है तो आपकी कन्या या कहूँ गर्ल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, और अगर ये जितनी डार्क होगी उतने ज़्यादा, मतलब ये कि नेकेड आई से अगर दिख रही हैं दोनों रेखाएं तो बॉय होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ऐसा शास्त्र कहते हैं, मैं अपने पास से नहीं कह रहा हूँ। और हल्की लाइनें हैं तो गर्ल होने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं। अब इसमें कई सारे लोग कॉन्ट्रडिक्शन आते हैं। कॉन्ट्रडिक्शन ये आता है कि अगर हमारी इतनी सारी मान लीजिए ये रेखाएं यहाँ पर और हैं तो कैसे डिसाइड करें कि कौन सी मैरिज लाइन है। तो अगर आप किसी कोई आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि मेरी संतान प्राप्ति कब होगी, तो आपको उसकी ईयर को पूछना है कि ईयर आपने कौन सी ईयर में आपकी शादी हुई है। तो जिस ईयर में आपकी शादी होगी उससे आप डिफाइन कर पाएंगे कि इनमें से आपकी मैरिज लाइन कौन सी है। अब ये जो लाइन है ये 25 प्लस के बाद की है, ये 25 के नीचे की है। तो यहाँ तो हुई नहीं शादी। अगर मान लीजिए उसने बोला कि मेरी तो 26 साल में हुई थी, तो यहाँ पर 26 साल जो है वो इस एरिया में आएंगे, क्योंकि ये जो इलाका है इसको हम 50 ईयर्स में काउंट करके रखते हैं। तो आप डिसाइड कर लेंगे कि कौन से ईयर में हुआ है शादी उनका। तो यहाँ पर जो शुक्र पर्वत है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ साथ जो लाइनें आ रही हैं इसके ऊपर अभी डिफाइंड नहीं है, ना लोग डिफाइन कर पाते हैं, ना कोई palmistry वाला बता पाता है कि ये मैरिज लाइन है या भाई बहनों की लाइन है। मैं इनको अपॉर्चुनिटी की लाइन मानता हूँ, और ये अगर सीधी चल रही हैं तो बहुत अच्छी है, आपको बहुत हेल्प करेंगी। यव के साइन को बहुत अच्छा माना जाता है अंगूठे पे।
कई लोगों के हाफ हार्टेड होता है तो वो उतनी शुभता उसकी नहीं मिलती है। अगर पूरा यव है तो बहुत अच्छा है, दो यव आ गए तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर एक यव भी है तो अच्छा है, नहीं भी है तो भी ऐसा कुछ नहीं है कि आपको सफलता नहीं मिलेगी। अगर सीधी लाइन है, क्लियर लाइन है तो भी आपको अच्छा रहेगा। लेकिन अगर लाइंस कुछ इस तरह से चल रही हैं आपकी, यहाँ पर इस, इस एरिया पे इस तरह से लाइंस चल रही हैं टूटी फूटी, तो वहाँ पर हार्ड वर्किंग आपको आ जाएगा। तो प्रथम पोर पे या द्वितीय पोर पे अगर आपके यव का साइन है, मैं आपको बता देता हूँ कि यव का साइन किस तरह से बनता है। इस तरह से यव का साइन बनता है, इंडिविजुअल बनता है, तो बहुत अच्छा ये रहता है। तो संतान की लाइनें मैंने आज आपको बताई, साथ साथ आपको जो भ्रम चलते हैं वो भी मैंने आपको बताया, क्योंकि जो चीज़ कहीं पर अभी डिसाइडेड ही नहीं है उसके ऊपर फोकस करना बेकार है। पोर पे आपके यव होना चाहिए और आपकी जो लाइंस हैं ये आपकी क्लियर होनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर आपके पास आपका डेट ऑफ बर्थ डिटेल है तो कुंडली भी इसमें मैच कराएं, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा सही जानकारी मिल जाती है कि कब आपको संतान प्लानिंग करनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए। एक चीज़ यहाँ पे और कहना चाहूँगा कि ये जो लाइंस होती हैं ये फ़ोटोज़ में कई बार नहीं आती हैं, तो अगर आप डायरेक्टली किसी के सामने जाके हाथ दिखाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा ऐसे क्वेश्चंस में, क्योंकि ये जो लाइंस होती हैं वो फ़ोटो में कई बार, क्योंकि हर आदमी के पास अच्छा कैमरा नहीं होता, हर आदमी चौंसठ एक सौ आठ एम पी का कैमरा लेके नहीं घूमता है, ये ध्यान रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।